इस वीडियो में हम जानेंगे कि महारती करण और महारती अर्जुन का आमना सामना होता है और महारती करण अपना अधबुत प्राक्रम दिखा देते हैं जिससे महारती अर्जुन भी चकित हो जाते हैं और ये पूरा घटना करम जानने के लिए आप हमारा वीडियो पूरा दे महारती अर्जुन और महारती करण दोनों एक दूसरे के आमने सामने थे उसी वक्त सूध पुत्र करण बड़ी सिग्रता के शाथ पांडु नंदन अर्जुन को 12 बानों से खायल किया उनके जोडों के शरीर चेद कर चलनी कर दिये और विराट पुत्र उत्तर के हाथ में भार करण को सहसा आते देख किरिट धारी अर्जुन वित्तिव्र गति से आगे बढ़कर जैसे विचित्र पंक वाले गरुड किसी नाग पर जोर्ष आक्रमन करते हो उसी प्रकार बड़े वेग से उस पर तूट पड़े वे दोनों ही शंपूर उन धनुर्दर वीरों में करने वाले थे करण और अर्जुन का यूद सुनकर समस्त क्वारव विव से देखने के लिए दर्शकों की भाति खड़े हो गए अपने अपरादी करण को सामने देखकर पांडु नंदन अर्जुन की क्रोदागनी भड़क उठी वे तुरंथी हार्ष एवं उच्छा से भ घायल होकर चिकने चिल्लाने लगे किरेट धारी पार्थ के बानों से रत्त आच्चादित हो जाने के कारण बिश्म आदी सभी महारती घोडो सईत अद्रिश्य से हो गए तब महामना वीर करण भी बान समुव द्वारा अर्जुन की भुजाओ से छोड़े हुए शंपूर बानों को शिग्र ही काट कर अपने धनुस और बानों के साथ चिंगारियों से युक्त अगनी की भाति सुसोबित होने लगा फिर तो वहां करण बारंबार परतेंचा खीच कर धनुस की टंकार फैलाने लगा और उसकी प्रसंसा करने वाले कोर्वोक के दल में हतेलियों और पतागा के शमान हिल रही थी और उसके अग्रभ भाग पर भयंकर भूतों का भैरवनाद हो रहा था इसके साथ वज्र की गडगड़ाट के समान गांडीव धनुस की टंकार फैल रही थी ऐसे केरिट धारी अर्जुन की और देखकर करन बारंबार शिहनाद करने लगा तब रत सहित करन को बानोद्वारा पीडित करके पितामा भेश्मा दुराना चार्य क्रिपा चार्य की और देखते हुए करन पर हट पूर्वक बानों की वर्षा प्रारंबकी ये देखकर करन भी अर्जुन पर मेग की भाती बहुत से बानों की जड़ी लगा दी इसी प्रकार क लोगों ने देखा वे रत पर बैटे हुए बान समु के भीतर से इस प्रकर प्रकासित हो रहे हैं मानों बादलों के भीतर शूर्य और चंद्रमा चमक रहे हो करण को अर्जुन का प्राकरम असाय हो उठा तो करण ने शिग्रबान चोड़ने की कला का प्रिचे देते हुए तिखे बानों से अर्जुन के चारो घोडों को बिंद डाला फिर तीन बानों से उनके सार्थी को घायल कर दिया और तुरंध ही तीन बान मारकर धवज को भी छ डाला कूरू कूल के स्रेष्ट पूरुस गांडी उधारी अर्जुन समर भूम में सत्रू को रौन डालने वाले थे वे सूत पुत्र के बानों से खायल होकर सोय हुए सिह के शमान जाग उठे और विपक्ष्वे पर शिद्धे आघात करने वाले बानों द्वारा करण का सामन करने के लिए आगे बढ़े महारतिक करण की बान वर्षा से अहात हुए महात्मा अर्जुन अतिमानुस प्राक्रम प्रकट किया जैसे शूरे अपनी किर्णों के शमूज से समस्त संचार को आच्छादित कर देते हैं वसी प्रकार उन्होंने बान समुदाय से करण के रत को ठक दिया उस समय अर्जुन की दसा उस गजराज की भाती हो रही थी जो अपने प्रतिदवंदी गज का प्रहार सहकर श्वेम भी उस पर चोट करने के लिए उज्यत हो उन्होंने तरकस से भल्ल नामक तेखे बान निकाले और धनुस को कांत तक खीच कर शूत पुत्र के अ जांगो मस्तक ललाट तदा ग्रिवा अधी उत्तम अंगो को चेद डाला अर्जुन के छोड़े हुए बानों की छोट खाकर शूर्य पूत्र करन तेले मिला उठा और एक हाती से प्राजित हुए दूसरे विगसाली हाती की भाती वह पांडु नंदन अर्जुन के बानों स संतप्त हो युद का मुहाना चोड़कर फाग निकला बस आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर और कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपको ऐसा ही वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बैल आइकन को भी दबा दे ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफीगेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए